कई वर्षों तक करशी मंत्री रहे हैं वैसे व्यक्ति गदरुप्ट से तो मैं उनका सम्मान भी करता हूँ लेकिन उन्हों ने किसान के लिए क्या किया साथ साल में देश भर के किसानों से जरब साड़े तीन लाग करोड रुपिय का MSP पर अनाज खरीदा किसानों को अपने पैसे के लिए भी बिचोलियों के भरोसे रहना पड़ता था महिनों महिनों तक किसानों को पेमेंट नहीं होती थी मेरे परिवार जनों हम सची नियत से किसान के ससक्ती करण में जूटे है लेकिन कुछ लोगों ने महराष्ट में किसानों के नाम सीर्फ और सिर्प्र राजनीती की है महराष्ट के एक वरिष्ट नेता केंद्र सरकार में कई वर्षों तक क्रशी मंत्री रहे हैं वैसे व्यक्ति गद्रुप्ट से तो मैं उनका सम्मान भी करता हूँ लेकिन उन्होंने किसान के लिए क्या किया साथ साल के अपने कारकाल में उन्होंने देश बर के किसानों से सिर्फ याकड़ा याद रखना साथ साल में देश बर के किसानों से जरब साड़े तीन लाग करोर रुपिये का MSP पर अनाज खरीदा जबकि हमारी सरकार साथ वर्षों में MSP के रुप में इतने ही समय में साड़े तेरा लाग करोर रुपिये किसानों को दे चुकी है 2014 से पहले दलहन और तिलहन ये किसानों को सिरब पांसो छेसो करोर रुपिये की खरीद MSP पर होती थी पांसो छेसो करोर जबकि हमारी सरकार एक लाग पंद्रा हजार करोर रुपिये से ज़्यादा दलहन और तिलहन किसानों के बैंक खातों में दे चुकी है जब बेक्रशि मंत्री थे तब किसानों को अपने पैसे के लिए भी बिचोलियों के भरोसे रहना पड़ता था महिनों महिनों तक किसानों को पेमेंट नहीं होती थी हमारी सरकार ने MSP का पैसा डायरेक्ट किसान के बैंक खाते में बेजने का प्रबंद किया है साथियों हाल में रभी फसलों के लिए MSP की गोषणा की गई है चने के MSP में 105 रुपिय गेऊं और कुसुम के MSP में 150 रुपिय की बड़ोत्री की गई है इससे महराष्ट के हमारे शेतकारी साथियों को बहुत लाब होगा गन्ना किसानों के हितों का भी हम पूरा ध्यान रख रहे हैं गन्ने का मुल्य 315 रुपिय प्रतिक्विंटल किया जा चुका है बीते नौ साल में करीब सत्तर हजार करोड रुपिय का इथेनोल खरीजा गया है ये पैसा भी गन्ना किसानों तक पहुँचा है गन्ना किसानों को समय पर भुक्तान हो इसके लिए चीनी मिलों सहकारी समितियों के लिए हजारों करोड रुपिय की मदद दी गई है मेरे परिवार जनों हमारी सरकार सहकारिता आंदोलन को सतक्त करने का काम भी कर रही है देश भर में दो लाग से अधिक सहकारी समितिया बनाई जा रही है देश के किसानों को बंडारण की कोल स्टोरेज की अधिक सुविदाएं मिले इसके लिए भी सहकारी समितियों को पैक्स को मदद दी जा रही है छोटे किसानों को एपियोज यानि किसान उत्पादक संगों के माद्दम से संगधित किया जा रहा है सरकार के प्रयास से अभी तक देशबर में साड़े साथ हजार चे अधिक एपियोभी बन चुके मेरे परिवार जनों महाराष्ट्र अपार सामर्थ और अंगिनित संभावनाओं का केंद्र रहा है जितना तेज महाराष्ट्र का विकास होगा उतनी ही तेजी से भारत विक्सित होगा झाल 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 झाल